तो दोस्तो स्वागत है आपका ये होने वाला वीडियो नंबर 6 इस पूरे प्लेलिस्ट का जिसमें हम लोग सीख रहे हैं कैसे ब्लॉगिंग के लिए क्या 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 करना होता है कैसे वेबसाइट वगेरा बनानी है और उसके बाद क्या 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 चीजे हमें करनी है एडसें अपरूबल लेने से पहले तो पहली पांच वीडियो में गी also बेहरी से ऑगार बताया है और यह सब बताया कि आप कैसे जो होस्त कर सकते हो कैसे जो है डॉमेन ने और होस्त वगेरा के मै।ट कर सकते हो अगर वह दूरेनल आपने चाहँ से आपने खरीदा है उसके बाद फिर मैंने आपको बताया था कैसे WordPress website जो है बना सकते हो उसके बाद जो छोटे मोटे changes है initially वो कैसे करने और वो सब करके हमने जो है अपना initial जो यह वाला website बना लिया था ठीक है मैंने थोड़े बहुत changes जरूर किया इस website में जो last tutorial बनाने के बाद थोड़े बहुत जो pictures है वो मैंने changes कर दी है ठीक है और यहां पर जो initially मैं article लिखूंगा वो जो है कुछ artificial intelligence machine learning और cloud technologies वोगेरा से related होने वाले हैं ठीक है तो इसलिए जो मैंने पूरी website है उसको थोड़ा बहुत जो है kind of technology का touch up दे दिया है और इसके अलावा जो है बाकी सारा जो blogs, contact tests वगेरा यह सब as of now बिल्कुल empty है तो यह सब हम लोग धीरे-धीरे ब्लॉग्स वगेरा लिखना शुरू करेंगे तब यह fill up होगा ठीक है लेकिन सबसे पहले एक important चीज जो हमें करनी है वह यह करना है कि अगर आप देखोगी अभी website जो है ब्लॉगिंग से रिलेटीड जितनी वी वीडियो है वह one by one देखनी है तब यह आपको ठीक से प्रॉपरली समझ में आएगा तो यह वाली जो प्लेलिस्ट है इस पर जाके ब्लॉगिंग की वीडियोस देख सकते हो तो मैं आपको उतारा कि जो यहां पर हमारा website है यह हमेशा लॉग का सिंबल आना चाहिए कभी भी जो है ऐसे warning नहीं आना चाहिए अगर warning हो गयरा आ रहा है तो आपको एडिसेंस मिलने में आपको मिलेगा ही नहीं अगर मिलेगा तो बड़ी मुश्किल से मिलेगा इसके अलावा जो है अगर कोई जो वीजिटर है वो आपकी website access कर रहा और यहां पर warning बना आता है तो इसका मतलब यह है कि website secure नहीं है especially अगर जो है आप अपनी website पे payment वगरा ले रहे हो उस case में तो definitely अगर आप कोई भी website देखते जो not secure है कभी भी अपने credentials payment वगरा से related मत करो उस site पे तो बात करते हैं कि SSL आपको मिलेगा कैसे तो सबसे पहले अगर आप देखो तो मैंने hostinger से actually खरीदा था जो hostinger पे मैंने host कर रखा है टेक बस गाइड और domain name मैंने खरीदा था big rock से ठीक है तो यहां पर आप देखोगे अगर मैं यहां पर SSL अगर आप सर्च करोगे तो आप आजा होगे इस SSL वाले section में और यहां पर जब SSL पे click करोगे तो यहां पर दो option आएगी आपको आएगी purchase SSL की यह आपको आगी import SSL की तो SSL जो है दोस्तों आपको खरीदने की जुरत बिलकुल नहीं है जो एक provider है which is called let's encrypt तो let's encrypt जो provider है वो आपको free certificate देता है ज सबसे पहले जो है आपको यह जो लिंक है मैं वो दे दूँगा आपको अदरवाइस आप जो है सबसे पहले जो है अगर आप यह वाले section में आएंगे installation instruction में तो यह वाला जो link है उसमें software का link दिया हुआ तो इस पर click करेंगे अगर आप अगर मैं click करता हूं तो आप अगर on screen instruction कुछ आएगा तो next next करते रहना default location पर यह install हो जाएगा ठीक है इसको install करने के बाद फिर मैं आपको बताता हूं कौन से आपको steps follow करने है SSL generate करने के लिए ठीक है let's start हम लोग जो अपनी website है उस पर SSL generate करते हैं फिर जो है आपको पता चल जाएगा कैसे करना है तो सबसे पहले जो हमें command चलानी है वह यह वाली command है certbot एक चीज़ आप देखो जो मैं हूँ इस समय मैं हूँ c drive windows system 32 में तो यहां पर जो by default अगर आप certbot install करते तो by default इस location पर होता है और उसके बाद हमें यह जो लिखना है command certbot space cert only space hyphen hyphen manual ठीक है manual लिखने का यह purpose है because जो हम जो certificate generate कर रहे है वो different website के लिए कर रहे है और वह वाली website जो है इस वाले local host पर आने की मेरे वाले जो desktop है उस पर नहीं चल रहा है ठीक है वो hostinger पर चल रहा है यह हो सकता है किसी भी provider पर चल रहा हो तो उस case में आपको यह लिखना है उसके बाद हमें देना है hyphen hyphen preferred challenge preferred challenge में दो चीजे होते है या तो आप DNS hyphen 01 लिख सकते हो या आप HTTP hyphen 01 लिख सकते हो दोनों ही case में आपको एक different challenge देगा और उस challenge को आपको fulfill करना होता है certificate generation से पहले तो हम लोग इस command को लिखने के यहां पर देखोगे आप इसने next पूछ रहा है please enter in your domain name तो यह next जो basically domain name मांग रहा है तो हम लोग अपना domain name देते हैं techbuzzguide.com और हमें क्या करना है multiple domain names देने हमें एक तो देना है techbuzzguide.com और second हमें देना है www.techbuzzguide.com because जो users हैं वो दो तरीके से कोई-कोई user होता है वो पूरा लिखता है www.techbuzzguide.com कोई user जो होता है वो सीधा जो आपकी website का नाम लिख देता है तो इसलिए हमने दोनों दिये हैं उसके बाद जो है enter मारो फिर आप यह पूछेगा next information अब यहां पर यह क्या पूछ रहा है create a file containing just this data तो यहां पर basically अब यह मांग रहा है आपको बोल रहा है कि जो आपकी website है वहां पर यह एक file बनाई है जिसका यह नाम होगा ठीक है और जो है उसमें यह वाला data डाल दीजिए तो अब हमें क्या करना है because हमें पता है कि हमारी जो website है वो हो रही है hostinger पे तो हमें hostinger का जो account है यानि कि जो हमारा server है उस पे हमें जाके login करना होगा तो उसके लिए हमें क्या करना है सबसे पहले जाते हैं hostinger में उसके बाद यहां पर आप सर्च कर सकते हैं ssh लिखके और ssh लिखेंगे तो आपको जो आपकी ssh detail होगी वो मिल जाएगी कोशिश करें यह जो जितनी भी detail यहां पर किसी से share मत कीजिए ठीक है मैं सिरफ यहां पर quickly login करके आपको दिखाता हूँ तो आपको command prompt पर जाके आप जो जो भी यहां पर दिया हुए ssh वाला इसको copy paste कर द किया था जब हम लोगों ने यह website बनाई थी ठीक है तो वो चीज मैंने कर लिए अब हमें क्या करना है हम जो है login हो चुके है अब मैं एक बर just quickly screen screen जो है clear कर देता हूँ अब हमें जो करना है इसने जो instructions दिये थे उसको देखते हैं एक बर ठीक से तो instructions में हमें बोला गया था कि हमें जो है techbusguide.com जो हमारी website है उसके अंदर हमें .wellknown.acme-challenge के अंदर जो है एक file बनानी है उसका यह वाला file name होगा ठीक है तो मैं already जो है server पे जाकर देखता हूँ देखते हैं क्या है यहाँ पर अगर मैं ls करता हूँ तो आप देखोगे domains है domains के अंदर जो है मैं cd करता हूँ उसके बाद ls करता हूँ तो आप देखोगे यहां बहुत सारे domains है ठीक है यह जो है unix command है शायद आपको allds के साथ familiar होगी अगर नहीं है तो थोड़ा बहुत जो मैं कर रहा है उसको बस follow करते रहो बाकी जो है आपका काम हो जाएगा अब जो हमें जाना है techbus guide.com के अंदर क्योंकि वह वाली हमारी website है उसके बाद मारो enter फिर से डालो ls-lrt और आप देख सकते हो public html यहां पे है इसके बाद हम क्या करेंगे cd public html के अंदर आप देखोगे हमें यहां पे जो इसने बोला हुआ है डिरेक्टरी वह बनाना है हमें बनाना है .well-known ठीक है तो इसकेस में मैं सीधा cd space .well-known कर दूंगा तो मैं इसके अंदर चला जाएंगा अगर आपने नहीं बनाया होगा तो आपको पहले mkdir command use करके well-known directory है वह बनाना है इसके बाद well-known के बाद जो है next मुझे बनाना है ACME challenge कर तो मैं जाता हूँ ACME challenge पर और I think ACME challenge भी मैंने already बना रखका है तो मैं सीधा cd ACME challenge कर सकता हूँ तो यहां पर है ACME challenge नहीं है which is fine just give me a moment हाँ यहां पर ACME challenge नहीं है और इसको जो है इस नाम से file बना दूंगा तो मैं लिखूंगा file बनाने के लिए touch और यह जो आपकी file name है वो आपको देना है यहां पर उसके बाद जो है हमें इस file में डालना है data हमें यह जो data है यह जो line यहां पर दिवी है यह line डालनी है तो इसलिए मैं इसको copy कर लेता पूरा और उसके बाद यह जो file है इसको open करूंगा vi editor में और उसके बाद यहां पर जो पूरे का पूरा paste कर देता हूं that's it यह हो गया हमारा step 1 अब यहां पर यह बोल रहा है कि जब यह step कर लो उसके बाद press enter to continue तो मैं अब जो है enter press करता हूं अब एंटर प्रेस करने के बाद let's say देखते हैं क्या होता है ठीक है एंटर प्रेस करने के बाद इसने हमें एक चैलेंज और दे दिया है कि हमें यह वाला जो है एक और file जो है बनानी है और उसकी entry भी करनी है तो quickly क्या करते हैं यह जो file name है इसको copy करते हैं और यहां पर हमे हमें फिर से एक नई file बनानी है जिसका जिसकी command है touch space file ने enter मारी है उसके बाद हमें इस file को open करना है और यह file जो है बिल्कुल खाली है इसमें हमें क्या है यह वाला data डालना है तो इसको मैं copy कर लेता हूं और इसको यहां पे मैं paste कर दूंगा ठीक है तो उसके बाद इसको save क पर यहां पर जाईए यहां पर आपको फिर से प्रेसे एंथर टू.क anche इसके बाद ये बोला है पर वैटिग पर गातलिता तो मैं क्या करूंगा मैं जो है इसको कॉ और आप जो है Windows Explorer पे जाईए आप यहां पे जो पाथ दिया हुए सीड्राइव सर्ट बॉट लाइव उसके अंदर जाईए और यहां पे जो आप देखोगे सर्टिफिकेट पड़े हुए ठीक है तो देखो कैसे कुईकली हमने सर्टिफिकेट बना लिया है अब हम जाएंगे यह होस्टिंगर वाली साइट पे यहां पे फिर से सर्च करेंगे SSL और उसके बाद हम यहां पे SSL सेलेक्ट कर लेंगे और यहां पे आप देखोगे जो ऑप्शन आ रहा था इंस्टॉल SSL परचेज यहां नहीं जाएंगे हम जाएंगे इंपोर्ट SSL में यहां पे आप से जाते हो और उसके बाद इसका जो है content पूरा कॉपी कर लिए और यहां पे पेस्ट कर दीजै सर्टीफिकेट के अंदर ठीक है उसके बाद जो है next private की प्राइवेट की के लिए हमें सेम करना है हमें जाना है यहां पे private की जो है वह यहां पर पड़ा हुआ है और इसको राइ SSL is successfully installed Congratulations, हमारा SSL है इस website पे चल रहा है free of cost यहाँ पे एक चीज और है यह वाली जो window है यहाँ पे force HTTPS का option है तो यहाँ पे आप click कर दो तो अगर कोई HTTP डाल के आपकी website open भी करना चाहेगा तो यह उसको forcefully HTTPS पे हमेशा भेजेगा अब क्या करते हैं quickly जो है इस website को फिर से open करते हैं और देखते हैं क्या होता है तो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ नए टैप पे और डालता हूँ techbusguide.com और हमने enter मार दिया है उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे lock बना हुआ रहा है lock बना हुआ रहा है यहाँ पे इवन देखोगे आप लिखा हुआ रहा है connection is secure which is amazing मतलब free of cost जो है हमने जो SSL generate किया और हमने जो अपनी website है पूरी तरह secure बना ली है इससे क्या होगा हमें जो है approval मिलने में काफी असानी होती है अगयरा की ठीक है अब जो next हमारा जो होगा वीडियो उससे हम लोग start करेंगे ब्लॉग उगयरा लिखना और जो प्री रिक्विजिट है मोटा मोटा हमने सब कुछ कर लिए अब हम जो है around 10 आर्टिकल लिखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा जब आर्टिकल आप लिखते हो उसको जो है SEO Optimize कैसे करना है ठीक है तो वो सब करने के बाद जो है फिर उसके बाद हम जो विदिन 2-3 दिन में apply कर देंगे AdSense के लिए ठीक है तो इतना है इस वीडियो में मिलते है फिर अगली वीडियो में कोई भी question हो या आपको कोई मेरी personal help चाहिए हो तो comment section में बता दो और मैं कोशिश करूँगा आपकी पूरी help करूँ See you again in the next video